हेलो एवरिवान मैं हूँ आपका अपना दोस्त सतिंदर चोहदरी आप सभी का एक बार फिर बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो हमेशा की तरह इस वीडियो लेक्चर में भी हम एक बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक डिसकस करने जा रहे हैं जो की आपके जे एरफ के पाइंट आफ यू से बहुत जादा इंपोर्टेंट है इस टोपिक पे आपको बहुत बार कोशन मिले हैं और आगे भी मिलते रहेंगे यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं गैसिफिकेशन की हम सभी को पता है एक वेस्ट को हम बहुत तरीकों से बर्न करते हैं For example, open burning कर देते हैं, incinerate करते हैं, gasification और pyrolysis. तो यहाँ पर हम बात करेंगे gasification की. जब भी gasification चीज हमारे दिमाग में आए, तो हमारे mind में दो चीज crystal किलियर होनी चाहिए. पहली चीज तो यह कि इसमें temperature high होता है, more than 700 degree Celsius, लगभग 800 से लेके 1400 degree Celsius temperature पे हम gasification करते हैं. दूसरी important point यह है, कि इसमें हम controlled amount में oxygen supply करते हैं. फिर से बता देता हूँ, पहला high temperature, दूसरा controlled amount of oxygen. oxygen जो हम supply कर रहे हैं, उसमें पूरा control होता है, एक limited amount में ही हम उसमें oxygen supply करते हैं. तो इससे क्या होता है कि जो आपका organic material है, वो convert हो जाता है sin gas में. Basically, CO, hydrogen और कुछ amount में CO2. mainly क्या होगा? CO और hydrogen. CO carbon monoxide और hydrogen दोनों को हम क्या कहते हैं? sin gas कहते हैं. इसमें कुछ amount में CO2 definitely होगा. और कुछ vapors भी इसमें मिल सकते हैं आपको, water vapors. बट basically, अगर कोई पूचे sin gas क्या होती है, तो CO और CO2. ये एक intermediate product है synthetic natural gas production में. इसका पहले बहुत application था, अब धीरे-धीरे और भी बढ़ गया है. जैसे जैसे एक industry अपने waste को अपनी site पे ही manage करने की सोचती है, वैसे वैसे वो alternative ढूणती है. पहले तो आपका sin gas से energy produce करते थे, अब उससे और भी चीज़ें बनानी शुरू करती, ठीक है? लाइक आपका bioethanol में इसका use हो रहा है, biochemical, plastic, बहुत सारे ऐसे process हैं, जिसमें आपका sin gas का use धीरे-धीरे हो रहा है. different research and development project चल रहे हैं इंडस्ट्री के कैसे अपनी waste से निकलने वाली चीज़ों को हम use कर सके हैं, जिससे की waste जो है वो सरतर्थी ना बने, उससे कहीं न कहीं इंडस्ट्री का benefit हो. इसके अलावा इस पूरे process में ash generate होती है, slag generate होती है, जिसको mineral residue भी हम कहते हैं, तो combustion एक अलग process होता है, gasification एक अलग process होता है, दोनों में कभी भी confusion आपने create नहीं करना है. अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि भाई, combustion में कौन से main product होंगे, तो आपका जवाब क्या आना चाहिए, ठीक है, मुझे बताना है आपने, आपका gasification में मैंने बता दिया, main क्या चीज़ निकल रही है, CO निकल रही है, hydrogen निकल रही है, कुछ amount में CO2 निकल रही है, और कुछ के production के लिए gasification किया जाता है, combustion में हम controlled oxygen योज नहीं करते हैं, तो उससे जो product बनेगा, उससे जो gas generate होगी, उसका composition आपने मुझे पताना है, बहुत important question इस पे आपको मिले है, मिलते रहेंगे, अभी इस पे recently पिछले दो paper में भी शायद इस पे कोई question आया है, बड़े ध्यान स आपने एक एक चीज को note करके दोस्तों याद करना है, gasification में क्या हो रहा है, high temperature, controlled amount of oxygen, बन क्या रहा है, CO, hydrogen कुछ amount में, CO2 water vapor, क्या बोलते हैं, syngas बोलते हैं, main use कहा पे हो रहा है, इसको energy equipment में हम योज कर रहे हैं, like boiler वोगरा में, इसे energy produce करने के लिए, इसके लावस के ठीक है, ये आपने सब कुछ note करके अच्छे से याद कर लिना, main point मैंने आपको बता दिये, इनी पर most of the question आते हैं, फिर भी अगर कहीं से अपने से पढ़ना है, थोड़ा बहुत इससे आप कहीं से पढ़के इसमें एक दो line और add कर सकते हैं, दोस्तों सीखते रहिए, मुस् confidence बढ़ेगा, सही गलत होना एक अलग चीज़ है, जवाब देने के लिए आपको confidence की जरूरत होती है, इसलिए मेरा मानना ये है कि जवाब दो और पता तो चले कि आप गलत हो, जब जब आपको ये पता चलता है कि आप गलत हो, आपको ठीक होने की जरूरत है तो आप चीज